और अब शुरुआत करेंगे अपनी खास पेशकश की। Sengol ये शब्द भले ही आजाद भारत के इतिहास का एक अभिन्न हिस्सा रहा है, मगर हैरत की बात यह है कि देश की जनता को आज आजादी के इस प्रतीक की कोई जानकारी इससे पहले नहीं थी। मगर 75 साल बाद ही सही, अब एक ऐसी कहानी सामने आई है जिससे न सिर्फ देश को इतिहास का एक नया पन्ना पढ़ने को मिलेगा, बल्कि गौरवपूर्ण इतिहास की जानकारी भी हुई। Sengol, जिसे संपदा से संपन्न इतिहास का प्रतिबिंब कहा जा रहा है, उसे अब हर कोई जानने लगा है। 28 मई को देश की संसद में इसकी स्थापना होगी।
Sengol विरासत से मिली एक ऐसी धरोहर जिस पर आप गर्व करेंगे, जिसकी जानकारी अब तक ना होने या कम होने पर आप अफसोस करेंगे। आजादी के प्रतीक Sengol के जिस इतिहास की जानकारी हर भारतवासी को होनी चाहिए, देश के करोड़ों लोग उससे आज रूबरू हो रहे हैं। आजादी के 75वें वर्ष में आजादी का अमृत महोत्सव मनाते हुए हम में से जिन्हें भी इलाहाबाद संग्रहालय जाने का सौभाग्य मिला होगा, मुमकिन है उन्हें इस धरोहर के बारे में जानकारी हो, लेकिन देश के ज्यादातर लोग अब तक इससे अनजान ही रहे और यकीन मानिए ये संख्या करोड़ों में है। Sengol एक तमिल शब्द है जिसका अर्थ होता है संपदा से संपन्न। हम Sengol के बेमिसाल इतिहास से आपका पूरा साक्षात्कार कराएंगे, लेकिन इससे पहले बड़ी खबर यह है कि ये धरोहर अब हमारी संसद की शोभा बढ़ाएगा। लोकसभा में स्पीकर की कुर्सी के पास स्थापित होगा। दरअसल 14 अगस्त 1947 को जब अंग्रेज हमें सत्ता हस्तांतरित कर रहे थे तो यही Sengol उसका जरिया बना था। तब लॉर्ड माउंटबेटन ने पंडित जवाहरलाल Nehru से पूछा था कि सत्ता हस्तांतरण का तरीका क्या हो। पंडित जी दुविधा में पड़ गए। तब उन्होंने प्रकांड विद्वान सी राजगोपालाचारी जी से मशवरा किया। राजगोपालाचारी जी ने ही पंडित Nehru को Sengol के जरिए सत्ता परिवर्तन के इतिहास की जानकारी दी।
उन्होंने ये बात को राजा जी के सामने रखा। राजा जी ने अनेक पुराने ग्रंथों का अभ्यास कर, अनेक प्रक्रियाओं को स्टडी कर कर साम्राज्यों के समय में सत्ता के हस्तांतरण की प्रक्रिया का एक सटीक इतिहास रेखांकित कर कर इस Sengol की प्रक्रिया को चिन्हित किया और पंडित Nehru को बताया कि हमारे यहाँ हमारी परंपरा में इस Sengol के माध्यम से सत्ता के हस्तांतरण की प्रक्रिया को अधिकृत किया गया है और इस प्रकार ये प्रक्रिया तय हुई।
दरअसल Sengol का इतिहास चोल साम्राज्य से जुड़ा है, जहां कोई एक राजा जब दूसरे को सत्ता सौंपता था तो Sengol देकर ही ये काम पूरा होता था। ये Sengol एक तरह से नए शासक को शासन करने का अधिकार देता था। राजा जी की सलाह पर ही 14 अगस्त 1947 को हुए सत्ता हस्तांतरण से पहले आनन फानन में तब तमिलनाडु से 3 लोग Sengol लेकर दिल्ली आए थे। 14 अगस्त 1947 को रात 10:45 पर तमिलनाडु से लाए गए इसी Sengol को अंग्रेजी सत्ता से स्वीकार किया गया और इसी के साथ हम खुद अपने भारतवर्ष की सत्ता के सरताज बन गए, भाग्य विधाता हो गए। यानी ये Sengol सदियों से स्वतंत्रता और सत्ता हस्तांतरण का प्रतीक है। भारत के इतिहास में ये आखिरी बार पंडित Nehru ने अंग्रेजों से सत्ता मिलने के प्रतीक के तौर पर इसे स्वीकार किया। इसे हासिल करने वाले से न्यायपूर्ण शासन की अपेक्षा की जाती है और भारत सबसे बड़े लोकतंत्र की शक्ल में तब से आज तक न्याय के इसी पथ को अंगीकार कर समृद्धि के शिखर पर बढ़ता चला गया। Sengol के साथ एक और खास बात यह है कि इसके शीर्ष पर नंदी विराजमान है। Sengol की इसी धार्मिक ऐतिहासिक मान सम्मान को देखते हुए सरकार ने इसे संग्रहालय तक सीमित न रखकर देश की संसद में स्थापित करने का फैसला किया। अब प्रधानमंत्री मोदी तमिलनाडु से आए हुए धार्मिक प्रतिनिधि से Sengol स्वीकार करेंगे और लोकसभा अध्यक्ष के आसन के पास इसे स्थापित करेंगे।